नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं spn9news. स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे एक कहावत से। जी हाँ, कहावत है कि अब ऊंट आया है पहाड़ के नीचे। जी हाँ, स्मृति ईरानी ने जिस तरह से अभी हाल ही में संसद में जो चीख चिल्लाकर अपना प्रदर्शन दिखाया, जिस तरह से वो चीख चिल्लाकर कुछ महिलाओं को, बीजेपी की महिलाओं को लेकर इकट्ठा होकर जिस तरह से नारे वो लगाए, वो सबने देखा, तस्वीर सबने देखी। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे थे कि स्मृति ईरानी का जो जोर है वो पुरुषों पर ज्यादा चलता है, क्योंकि स्मृति ईरानी कहती है भाई मैं तो महिला हूं, कुछ भी कह सकती हूँ, पुरुषों को कुछ भी कहने का उनका अधिकार है। इसीलिए अधीर रंजन चौधरी को बहुत कुछ कह गई, कांग्रेस पार्टी के तमाम जो पुरुष नेता थे उनको लेकर कुछ कह गई, और बेचारे कांग्रेस के जो पुरुष नेता थे अधीर रंजन चौधरी, वो स्मृति को जवाब नहीं दे पाए। दे पा-, देते तो स्मृति ईरानी कहती महिला का अपमान हो गया, मेरा भी अपमान हो गया। तो ऐसे में हम देख रहे हैं कि स्मृति ईरानी अक्सर पुरुषों को दबाने का काम करती है, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस बार टक्कर जो है वो बराबरी की हो रही है। इस बार जो टक्कर है वो बराबरी की हो रही है और अब मुस्लिम महिलाओं ने स्मृति ईरानी को घेरना शुरू कर दिया है। क्या आरोप इस मुस-, मुस्लिम महिलाओं पर लगाएंगे स्मृति ईरानी? और महिला महिला जब उतरेगी जंग के मैदान में तो कहाँ जाएंगे स्मृति ईरानी? और क्या मुस्लिम महिलाओं से डर कर स्मृति ईरानी भाग जाएंगी या मुस्लिम महिलाओं के आगे घुटने टेकेंगे? bilkis bano का मामला भी जो है वो लगातार चर्चा में, और bilkis bano के साथ जो हुआ है वो गलत है। bilkis bano को कोर्ट पर बहुत बड़ा, आ, विश्वास था, उन्हें उम्मीद थी कि जो न्यायपालिका है वो जो है निष्पक्ष फैसला लेगी, लेकिन bilkis bano के आरोपी जिस तरह बरी हुए, उनका स्वागत किया गया, ये चिंता का विषय है। ये लोकतंत्र की तस्वीर रही है। एक महिला के साथ आ, कुछ आ, जो है आ, अपराधियों ने, वो किसी भी पार्टी से हों, जिस तरह का गलत काम किया था, भाई bilkis bano ने लड़ाई लड़ी, कई वर्षों तक लड़ाई लड़ी और उन्होंने कहा कि भाई मुझे उम्मीद है, लेकिन उम्मीद उनकी टूटी। अब ऐसे में हम ये देख रहे हैं कि bilkis bano और उनके पति डरे हुए हैं, उनको गुजरात सरकार ने कोई सुरक्षा नहीं दी है। bilkis bano कहती है मुझे उन अपराधियों से अभी भी खतरा है, मुझे उन्हें देखकर अभी भी डर लगता है। bilkis bano के दर्द में, दिल में अभी भी वो दर्द है, अभी भी वो दहशत है। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि बीजेपी महिला सुरक्षा की बात करती है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले से महिला सम्मान की बात करते हैं, नारी सुरक्षा की बात करते हैं, स्मृति ईरानी महिला सुरक्षा की बात करती है, महिला मोर्चा का बहुत बड़ा अपने आप को वो समझती है, लेकिन आज bilkis bano के साथ ये नहीं खड़ी है।
मुस्लिम महिलाओं ने जमकर फटकार लगाई। जी हाँ, स्मृति ईरानी को। दरअसल मुस्लिम महिलाओं का भी समर्थन bilkis bano को मिला। हालांकि असदुद्दीन ओवैसी ने भी जमकर मोदी सरकार पर निशाना साधा, गुजरात सरकार पर निशाना साधा, कहा जो आरोपी रिहा हुए ना, इनको गुजरात चुनाव में उतारा जाएगा। बीजेपी गुजरात चुनाव जीतना चाहती है, इसलिए इन आरोपियों को जो है बरी किया गया है। यानी कि बीजेपी जो है वो चुनाव जीतने के लिए उन आरोपियों को रिहा कर सकती है जिनसे उन्हें फायदा मिलने वाला है। लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं और कोई आरोपी होते हैं तो जिस तरह से हम देखते हैं कि खुली छूट है, तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि मौजूदा समय के अंदर बीजेपी ने जिस तरह से आरोपियों का स्वागत किया है और गुजरात चुनाव से पहले जो आरोपी बाइज्जत बरी हुए ना, इसका मतलब है कि बीजेपी हिंदू मुसलमान वाकई कर रही है। क्योंकि बीजेपी ये देख रही है कि वो मुस्लिम महिला है और एक हिंदू, बीजेपी देख रही है कि वो मुस्लिम महिला है और हिंदू महिला में फर्क कर रही है। लेकिन स्मृति ईरानी तो खुद एक महिला है भाई, उन्हें तो महिलाओं में फर्क नहीं करना चाहिए। बीजेपी के तमाम बड़ी महिला नेता है, निर्मला सीतारमन जी जो है वित्त मंत्री हैं, वो बहुत राहुल गांधी सोनिया गांधी को घेरती हैं, वो भी एक महिला है भाई, उन्हें bilkis bano की बात करनी चाहिए, उन्हें bilkis bano के लिए ट्वीट करना चाहिए, लेकिन नहीं करेंगी क्योंकि ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे। तो ऐसे में मुस्लिम महिलाओं का गुस्सा स्मृति ईरानी पर फूट पड़ा है। अब देखना होगा कि क्या वाकई स्मृति ईरानी की मुश्किलें अब बढ़ती नजर आएंगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।